हेलो स्टूडेंट, welcome to this video. Finally प्रश्न बैंक का सॉल्यूशन आ चुका है विज्ञान जीव विज्ञान। पिछला वीडियो बनाया था जिसमें हमने आपको बताया था कि आपको किस विषय के सॉल्यूशन चाहिए। लगभग सभी स्टूडेंट ने कमेंट किया है कि आपको सभी विषयों के प्रश्न बैंक के सॉल्यूशन चाहिए है। एमपी बोर्ड के जो प्रश्न बैंक अभी जारी हुए हैं सभी विषयों के हम डालेंगे, क्योंकि सभी ने मेजोरिटी में सभी विषयों के सबको ज़रूरत है, तो सबके आपको ये प्रश्न बैंक के सॉल्यूशन चाहिए। आज हम जीव विज्ञान का सॉल्यूशन लेकर आए हैं, तो चलिए देखते हैं। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो सॉल्यूशन है मैंने आपको हैंड रिटन का बोला था, तो मैंने हैंड राइट नोट बनाया है और जो भी आपके प्रश्न बैंक में क्वेश्चन है उसी के आंसर हैं, और जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है वो तो आपके प्रश्न बैंक में दिए गए हैं, जो देख सकते हैं आप यहाँ पर। देखिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो प्रश्न बैंक है, यहाँ पर देख सकते हैं अध्याय तीन से शुरू है, क्योंकि एक और दो आपका नहीं आना है अभी, तो अध्याय तीन से शुरू है। तो अध्याय तीन में जो भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है सबके आंसर आपके प्रश्न बैंक के प्रश्न बैंक के लास्ट में दिए गए हैं। लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार पढ़कर और इनके आंसर आपको साथ में बता देता हूं, ताकि आपको क्या है, कोई आपको पढ़कर सुनाए तो आपको जल्दी याद होता है कोई भी चीज़, ठीक है। तो मैं आपको सभी क्वेश्चन के आंसर साथ में बताऊंगा और उसको पढ़कर बताऊंगा, ठीक है। थोड़ा बहुत समझाते भी जाऊंगा ताकि आपको क्लियर हो जाए हर चीज़। उसके बाद देखिए यहाँ पर देख सकते हैं अति लघु उत्तरीय प्रश्न जो दो अंक के हैं यहाँ पर, इनके आंसर आपके प्रश्न बैंक में नहीं दिए गए हैं, इसलिए हमने इनके हैंड रिटन नोट आपके लिए तैयार किए हैं, ठीक है। उसके बाद लघु उत्तरीय प्रश्न है इनके भी, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं आपके जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है, ठीक है। थोड़ा मैं आपको दिखा दूँ कैसे मैंने नोट बनाया है, फिर मैं आपको ये प्रश्न सॉल्व करवाता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस प्रकार से आपका जो यहाँ पर अति लघु उत्तरीय प्रश्न है उनका मैंने आपको प्रॉपर जो आपके प्रश्न बैंक के जो क्वेश्चन है उसका इस प्रकार से सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड किया है। तो सबसे पहले हम ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। चलिए अध्याय तीन है वनस्पति जगत, जिसके आपके देख सकते हैं सही विकल्प आपके दिए गए हैं। यहाँ पर हरे शैवालों में संचित भोजन होता है तो स्टार्च होता है। मैं जल्दी जल्दी आपको बताऊंगा ताकि, क्योंकि इसमें आंसर तो आपके पैसे भी पिछले पीछे आपके दिए गए हैं सभी के, तो जो ऑब्जेक्टिव है सबके आंसर दिए गए। पादप जगत का जो उभयचर होता है वो ब्रायोफाइट को कहते हैं। पृथ्वी पर सबसे ज़्यादा प्रकाश संश्लेषण शैवालों द्वारा होता है। निम्नलिखित में से किसमें जेमा कप द्वारा अलैंगिक जनन होता है, तो लिवरवर्ट में होता है, ठीक है। तो ये आंसर आपके हो जाएंगे। उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका इसमें फ्लोरिडियल स्टार्च संचित भोजन के रूप में कौन से शैवालों में पाया जाता है, तो लाल शैवाल में पाया जाता है, ठीक है। लाल शैवाल में आप भर लेंगे। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है सबसे ऊंचा जिम्नोस्पर्म सेकोया हो जाएगा आपका। उसके बाद थर्ड है सबसे ऊंचा एंजियोस्पर्म है आपका यूकेलिप्टस। उसके बाद सबसे ऊंचा एंजियोस्पर्म सबसे छोटा है, सबसे छोटा पूछा है तो सबसे छोटा एंजियोस्पर्म वोल्फिया हो जाएगा, ठीक है, वोल्फिया। पीछे आंसर दिए गए हैं सबको आप देख सकते हैं प्रश्न बैंक में। आपने download नहीं किए प्रश्न बैंक तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप सभी विषयों के प्रश्न बैंक भी download कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है आवृत बीजों का भ्रूणपोष होता है, तो जो भ्रूणपोष होता है आवृत बीजों का वो त्रिगुणित होता है, ठीक है, ट्रिप्लॉइड होता है। आप देख सकते हैं सही जोड़ी यहाँ पर दी गई है आपकी, सही जोड़ी स्पायरोगायरा से आप मैच करेंगे, स्पायरोगायरा आपका शैवाल है। साइकस से आप मैच करेंगे जिम्नोस्पर्म, ठीक है, उसके बाद सेलेजिनेला आपका टेरिडोफाइट हो जाएगा, स्फैग्नम आपका मॉस, उसके बाद यूकेलिप्टस जो आपका है एंजियोस्पर्म से मैच कर लेंगे, ठीक है, इस प्रकार से आपके सही जोड़ी है। उसके बाद एक शब्द या वाक्य में उत्तर देख सकते हैं। यहाँ पर एक शब्द में पहला क्वेश्चन है, समुद्र की गहराई में कौन से शैवाल पाए जाते हैं? तो लाल शैवाल जो होते हैं रेड एल्गी, ठीक है, तो रेड एल्गी जो होते हैं वो सबसे गहराई में पाए जाते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, एक परिपक्व भ्रूण कोश जो होता है कितने कोशिकीय होता है? तो सात कोशिकीय होता है, ठीक है, seven celled eight nucleated condition होती है जो परिपक्व भ्रूण कोश होता है उसमें, ठीक है। उसके बाद शैवाल में पाए जाने वाले वर्णक का नाम लिखिए, तो क्लोरोफिल ए और बी, ठीक है। टेरिडोफाइट के दो सदस्यों के नाम लिखना है, सेलेजिनेला और इक्विस्टियम, ठीक है, दोनों सदस्य हैं। विषम बीजाणुकता किस पौधे में पाई जाती है? तो सेलेजिनेला में पाई जाती है। तो इस प्रकार से आपके हो गए। अब हम देखते हैं आपके मेन क्वेश्चन जो है सही, जो यहाँ पर देख सकते हैं सभी क्वेश्चन हम ने देख चुके हैं ऑब्जेक्टिव टाइप। अब देखते हैं अति लघु उत्तर प्रश्न, ठीक है, दो अंक वाले जो क्वेश्चन है यहाँ पर, ब्रायोफाइट को पादप जगत का उभयचर क्यों कहते हैं, सभी क्वेश्चन उसमें साथ में है, आंसर भी देखते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कक्षा ग्यारहवीं अध्याय जीव विज्ञान आपका जो प्रश्न बैंक है उसके अध्याय तीन है जिसका सॉल्यूशन है ये। अति लघु उत्तर प्रश्न में दो अंक वाले क्वेश्चन सभी देख सकते हैं। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन आपका उसमें है, ब्रायोफाइटा को पादप जगत का उभयचर क्यों कहा जाता है, ठीक है। तो देखिए ब्रायोफाइट को पादप जगत का उभयचर इसलिए कहा जाता है क्योंकि यह भूमि पर जीवित रहता है, परंतु यह लैंगिक जनन के लिए जल पर पूर्णतः निर्भर है, ठीक है। तो जल पर जल की आवश्यकता होती है उसे लैंगिक जनन के लिए, इसे पादप जगत का इसे उभयचर कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद देख सकते हैं विषम बीजाणुकता का अर्थ स्पष्ट कीजिए, ये क्वेश्चन आपका है। तो विषम बीजाणुकता का अर्थ है पौधों में दो प्रकार के बीजाणु मिलना जो आकारिकी व कारिकी में भिन्न होते हैं, इन्हें लघु बीजाणु या माइक्रोस्पोर कहते हैं। देखिए जो इंग्लिश में जो टर्मिनोलॉजी है वो भी आपको याद रखनी चाहिए, क्योंकि आगे जब चल के आप आगे स्टडी करेंगे तो उसमें आपको जो इंग्लिश वाली टर्मिनोलॉजी है वो याद रखना चाहिए, क्योंकि वहाँ पर आपको इंग्लिश में ही जो मैक्सिमम वर्ड है वो सिखाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं इन्हें लघु बीजाणु तथा गुरु बीजाणु कहते हैं। यह स्थिति सेलेजिनेला और साल्विया में, साल्विनिया में मिलती है। विषम बीजाणुकता में गुरु बीजाणु पौधे में ही रहता है तथा वही निषेचन होता है। तो इस प्रकार से इसका लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपका दिया गया है, द्वि निषेचन को स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो द्वि निषेचन को स्पष्ट करना है। आवृतबीजी पौधों में दो नर युग्मक बनते हैं, उनमें से एक अंडकोशिका से संयोग करता है और दूसरा नर युग्मक दो ध्रुवीय केंद्रकों से संयुक्त होकर भ्रूण, भ्रूणपोष केंद्रक बनाता है। इस प्रक्रिया को द्विनिषेचन कहते हैं। और द्विनिषेचन ही एक तरीके से त्रिसंलयन है, क्योंकि जो द्विनिषेचन हुआ है वहां पर क्या हुआ है, जो, जो दो ध्रुवीय केंद्रक हैं, जो पोलार न्यूक्लियाई हैं, उनमें क्या हुआ, जो मेल गैमीट है वो मिल गया, तो यहाँ पर थ्री एन कंडीशन बन गई, ठीक है। तो यहाँ पर त्रिसंलयन हो गया।
और त्रिसंलयन को भी उसी प्रकार से आप डेफिनेट कर सकते हैं। पहला है देखिए यहाँ पर किस प्रकार से आप लिखेंगे, परागनलिका से मुक्त दोनों नर केंद्रकों में से एक मादा युग्मक केंद्रक से संयोग करता है और दूसरा जो है, दूसरा जो है वो द्वितीय केंद्रक में दो केंद्रक होते हैं जो उनसे संयोग करता है। ठीक है, तो संलयन के पश्चात क्या बनता है, त्रिगुणित भ्रूणपोष बनता है, इसे ही त्रिसंलयन कहते हैं। ठीक है, इस प्रकार से आप इसका आंसर लिख सकते हैं। अब अगला क्वेश्चन आपका पूछा गया है, शैवालों के दो प्रमुख लक्षण लिखिए। तो शैवालों के दो प्रमुख लक्षण हैं, पहला है शैवालों की जो कोशिका भित्ति होती है, शैवालों में कोशिका भित्ति पाई जाती है जो सेलुलोज की बनी होती है, तो ये आपका पहला लक्षण हो गया। दूसरा है शैवालों में भोज्य पदार्थ का संचय करने के लिए मंड या स्टार्च के रूप में भोजन को संचित किया जाता है। ठीक है, तो जो शैवाल होते हैं वो भोज्य पदार्थों का संचय स्टार्च के फॉर्म में करते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपका है कृत्रिम वर्गीकरण को स्पष्ट कीजिए। कृत्रिम वर्गीकरण को स्पष्ट कीजिए, जीवों को उनके एक दो या कुछ लक्षणों के आधार पर वर्गीकृत करना कृत्रिम वर्गीकरण कहलाता है। ठीक है, उसके बाद प्राकृतिक वर्गीकरण को स्पष्ट कीजिए, जीवों के लक्षणों तथा उन लक्षणों का अन्य जीवों तथा वातावरणीय दशाओं के साथ पारस्परिक संबंधों के आधार पर किया गया वर्गीकरण प्राकृतिक वर्गीकरण कहलाता है। तो इस प्रकार से आपका यहाँ पर यहाँ तक आपका हो गया प्रश्न क्रमांक सात तक अति लघु उत्तरीय का। ठीक है, इतने ही क्वेश्चन थे। ठीक है, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए, क्योंकि देखिए ये सब जो क्वेश्चन है मैंने खुद आपको ये क्वेश्चन ढूंढे हैं, इनके आंसर लिखे हैं। ठीक है, तो इनको बनाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है और आप इसी लिए इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना, सब्सक्राइब कर लेना अभी तक नहीं किया, क्योंकि आगे की जो सॉल्यूशन है वो भी आपको इसी चैनल पर आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे, ताकि आपके पास जो वीडियोस हैं उनका नोटिफिकेशन मिलता रहे, इसलिए सब्सक्राइब जरूर कर लेना। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं सातवें क्वेश्चन तक के आंसर आपके यहाँ पर अति लघुत्तरीय के हो गए हैं। अब आपके लघुत्तरीय प्रश्न जो बचे हैं वो भी नेक्स्ट वीडियो में आएंगे। ठीक है, तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, क्योंकि ज़्यादा लंबा ना हो वीडियो, ताकि आपको पढ़ने में भी आसानी हो। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं अति लघु उत्तरीय के और सभी जो ऑब्जेक्टिव टाइप के आंसर हमने देख लिए हैं। अब केवल आपके लघु उत्तरीय प्रश्न जो तीन अंक या चार अंक में हो सकते हैं उनके हमें आंसर देखने हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में उसके जल्दी आने वाले हैं और अन्य विषयों के जल्दी से जल्दी इसमें कमेंट कीजिए आप किन विषयों के आपको चाहिए। ठीक है, तो आप कमेंट जरूर कर देना, तो उसी के हिसाब से आपके लिए वीडियो उपलब्ध होंगे। Thanks for watching.